नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर सृष्टि जैन है। मैं महात्मा गांधी अस्पताल जयपुर में क्रिटिकल केयर विभाग में एसोसिएट प्रोफेसर और एडिशनल डायरेक्टर की पोस्ट पर कार्यरत हूँ। मैं यहाँ के एक्मो सेंटर की डायरेक्टर भी हूँ। आज हम जानेंगे कि एक्मो से हमारा क्या मतलब है। एक्मो का फुल फॉर्म होता है एक्स्ट्रा कॉर्पोरियल मेम्ब्रेन ऑक्सीजनेशन। Simple भाषा में शरीर के बाहर एक कृत्रिम हार्ट और लंग के समान बिहेव करने वाली एक मशीन, ये है एक्मो मशीन। आज हम थोड़ा सा इसके बारे में समझेंगे कि ये कैसे मरीज की जान बचाने में हमारी मदद करती है। जब भी किसी मरीज को बहुत ही सीवियर प्रकार का हार्ट फेलियर या लंग फेलियर होता है, तब इस मशीन की हमें आवश्यकता पड़ती है। पहले हार्ट फेलियर की बात करते हैं। जब भी किसी मरीज को एक रिवर्सिबल, मतलब कि वो हार्ट फेलियर जो ठीक हो सकता हो, जो कि कंजेनाइटल ना हो, जो कि जन्मजात ना हो, तब हम इस मरीज को एक्मो सपोर्ट पर लेते हैं। हार्ट फेलियर हो सकता है मरीज को एक सीवियर दिल का दौरा आने के कारण, या तो फिर अगर उसने एक प्रकार का जहर ले लिया हो जैसे कि सेल्फॉस, जिसके कारण हार्ट फेल हो जाता है। और ये हार्ट फेलियर्स रिवर्सिबल होते हैं। अगर समय रहते हुए बिल्कुल टाइमली हमने मरीज को एक्मो सपोर्ट पर ले लिया तो ऐसे मरीजों की हम जान बचा सकते हैं। इन मरीजों में एक्मो मशीन एक आर्टिफिशियल हार्ट की तरह बिहेव करती है। कैसे? हम शरीर में दो नसों में बड़े-बड़े कैनुला डालते हैं, एक मान लीजिए इस पैर की नस में और एक इस पैर की नस में। एक पैर की नस से खून लिया जाता है, वो जब खून कैनुला से निकलता है फिर वो इस पंप के माध्यम से रोटेट होता है, बाहर निकलने में वैक्यूम क्रिएट करता है ये पंप, और फिर इस पंप से जाता है एक ऑक्सीजनेटर में। ऑक्सीजनेटर में शरीर का जो खून हमने कैनुला के थ्रू बाहर निकाला है उसमें ऑक्सीजन डाली जाती है और कार्बन डाइऑक्साइड निकाली जाती है, और फिर वो ब्लड शरीर की अगेन एक बड़ी नस में वापस बॉडी में डाल दिया जाता है। ये मशीन एक हार्ट की तरह बिहेव कर रही होती है जब तक मरीज का खुद का हार्ट रिकवर नहीं हो जाता। हम डेली अल्ट्रासोनोग्राफी से हार्ट की पंपिंग को देखते हैं और समझते हैं कि हार्ट की स्थिति कैसे इम्प्रूव हो रही है, और तब हम धीरे-धीरे इस मशीन का सपोर्ट कम करते जाते हैं और पूरी तरह से हटा दिया जाता है जब मरीज का हार्ट कंप्लीटली रिकवर हो जाए। वैसे ही ये मशीन एक आर्टिफिशियल लंग्स मतलब फेफड़ों का रूप धारण कर लेती है जब मरीज को एक रिवर्सिबल लंग फेलियर हो, जैसे कि सीवियर निमोनिया, ARDS, या हमने कोविड के टाइम पर देखा मरीजों को इतने खराब कोविड निमोनिया हुए जो नॉर्मल वेंटिलेटर पर भी इम्प्रूव नहीं हो पा रहे थे।
तब आता है ecmo मशीन का रोल। ecmo मशीन शरीर को तब तक ऑक्सीजनेशन में हेल्प करती है जब तक दवाइयों से समय रहते हुए मरीज का निमोनिया ठीक ना हो जाए। तब ये मशीन शरीर में ऑक्सीजन देती है और कार्बन डाइऑक्साइड को निकालती है। हम डेली मरीज की आर्टेरियल ब्लड गैसेस कर कर देखते हैं कि ऑक्सीजनेशन इम्प्रूव हुआ कि नहीं, उनका चेस्ट एक्सरे कर कर देखते हैं कि निमोनिया के पैचेस इम्प्रूव हो रहे हैं या नहीं, और फिर धीरे धीरे करके जैसे जैसे फेफड़े इम्प्रूव होते हैं हम मशीन का सहारा कम करते जाते हैं। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा ecmo सर्विसेज का कोविड पैंडेमिक के टाइम पर। हम सब जानते हैं कि स्थिति इतनी ख़राब हो गई थी कि पूरे इंडिया में हमें कोविड पेशेंट्स को एडमिट करने के लिए बेड्स नहीं थे और ecmo मशीन की तो उससे भी कहीं ज़्यादा कमी हो गई थी। इसीलिए हम सबको ecmo मशीन के बारे में जानकारी रहना बहुत ज़रूरी है ताकि जब मरीज़ को ज़रूरत पड़े हम समय पर ecmo सेंटर में पेशेंट को रेफ़र कर सके। महात्मा गांधी अस्पताल जयपुर में हमारे पास राजस्थान का सबसे बड़ा ecmo यूनिट है। सिक्स बेडेड फुल्ली फंक्शनल हमारे पास ecmo यूनिट है और यहाँ पर रेफ़र करने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर पूरा डिटेल्स देख सकते हैं और रेफरल फॉर्म भरकर हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारे सारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी हमने वेबसाइट पर दिए हुए हैं। Thank you very much for your patient listening.